नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram GK में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान की स्थापत्य कला, मंदिर, मस्जिद, महल और दुर्ग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रतियोगी परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों की तथा जो आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण है। और पिछले वीडियो में हमने कुल 50 प्रश्नों की चर्चा की थी और इसका ये पार्ट नंबर दो है। 50 और प्रश्नों की हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। आपने ये प्रश्न देख लिए होंगे पिछले वीडियो में, अगर नहीं देखे तो वो वीडियो ज़रूर देखें। आपको इसका इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वो प्रश्न ज़रूर देखें। और कल का जो अंतिम प्रश्न था पिछले वीडियो का वो था कि वह कौन सा मेवाड़ का मशहूर शासक था जिसने अचलगढ़ के किले की मरम्मत करवाई थी। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है दोस्तों महाराणा कुंभा। अगला प्रश्न है, वह कौन सा शासक था जिसने बसंतीगढ़ के किले का निर्माण करवाया था? तो ये Rpsc 2nd Grade 2016 में पूछा गया प्रश्न है और अभी भी ये एमबीसी प्रतियोगी परीक्षा में पूछ, जो एमबीसी बांसवाड़ा की एग्ज़ाम हुआ था उसमें पूछा था कौन सा जो शासक है जिसने बसंतीगढ़ के किले का निर्माण करवाया था, तो वो थे मेवाड़ के महाराणा कुंभा। मेवाड़ के महाराणा कुंभा ने बसंतीगढ़ के किले का निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है, गागरोन का किला किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो सही उत्तर है इसका कालीसिंध नदी के किनारे और ये एक जल दुर्ग है। अगला प्रश्न है, कुंभलगढ़ किला किस जिले में स्थित है? तो सही उत्तर है इसका राजसमंद जिले में स्थित है। मेवाड़ के महाराणा जो कुंभा थे, इन्होंने अपनी पत्नी कुंभल देवी की याद में ये, आ, किला बनवाया था। और इस दुर्ग का जो शिल्पी था वो था मंडन। मंडन की देखरेख में इस दुर्ग का निर्माण करवाया गया था। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध लोहागढ़ का किला किस जिले में स्थित है? तो मिट्टी का बना हुआ एक किला है, अविजित किला रहा, इसको कोई भी, भी, कोई भी नहीं जीत सका और जाट रियासत में स्थित है ये किला। महत्वपूर्ण प्रश्न है और सही उत्तर है इसका भरतपुर। भरतपुर एक जाट रियासत थी और यहाँ पर बदन सिंह और सूरजमल जैसे अफलातून, जाटों के अफलातून कहा जाता है इनको, ये जैसे यहाँ पर, आ, शासक हुए हैं। तो भरतपुर जिले में स्थित है लोहागढ़ दुर्ग। इसको अंग्रेज़ कभी नहीं जीत सके, अपनी अभेद्यता के कारण इसको लोहागढ़ दुर्ग कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जल दुर्ग किस स्थान पर स्थित है? तो राजस्थान के दो तीन दुर्ग ऐसे हैं जो जल दुर्ग की श्रेणी में आते हैं और इनमें से एक महत्वपूर्ण दुर्ग है गागरोन दुर्ग, जो कि झालावाड़ जिले में स्थित है।
और काली सिंध नदी के ये किनारे पर स्थित हैं। और इसके अलावा राजस्थान का और जल दुर्ग है जैसे भैंसरोडगढ़ दुर्ग। भैंसरोडगढ़ दुर्ग किस जिले में स्थित है? आपको उसका कमेंट बॉक्स में उत्तर लिखना है। भैंसरोडगढ़ का जो दुर्ग है वो किस जिले में स्थित है, इसका आपको उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगला प्रश्न है, मंडन किस दुर्ग का शिल्पी था? तो इस प्रश्न की हमने ऊपर चर्चा की थी कि जो कुंभा थे इन्होंने अपनी पत्नी कुंभल देवी की याद में जो कुंभलगढ़ का किला बनाया था और इसका जो शिल्पी था वो था मंडन। नेक्स्ट है, कोसवर्धन किले का प्रचलित नाम क्या है? तो जो बारां जिले में स्थित है शेरगढ़ का किला, इसी शेरगढ़ किले को जो कोशवर्धन के नाम से भी जाना जाता है। और ये प्रश्न जो लैब असिस्टेंट 2016 है इसमें पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है, गढ़ बीठली दुर्ग कौन सा है? तो दो दुर्ग तारागढ़ तारागढ़ के नाम से हैं, एक अजमेर में है और दूसरा है जो बूंदी में है। जो तारागढ़ जो अजमेर वाला किला है ये बीठली नामक पहाड़ी पर स्थित है। तारागढ़ का जो दुर्ग है वो बीठली नामक पहाड़ी पर स्थित होने के कारण इस दुर्ग को गढ़ बीठली कहा जाता है। तो गढ़ बीठली दुर्ग का सही उत्तर हो जाएगा तारागढ़ अजमेर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा किला अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है? तो कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, नाहरगढ़, इनमें से इस एक और है ये गागरोन, इनमें से कौन सा है जो अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं? तो उत्तर हो जाएगा गागरोन का किला, जो कि एक जल दुर्ग है और झालावाड़ जिले में स्थित है। कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है कि जो चित्तौड़ का किला है वो किस पहाड़ी या कौन से पठार पर स्थित है, कौन से पठार या कौन सी पहाड़ी पर यह चित्तौड़गढ़ का किला स्थित है, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगला प्रश्न है, वह किला जिसकी आज़ादी व अस्मिता की रक्षा के लिए वहाँ के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर चांदी के गोले दागे थे, तो वह कौन सा किला था? तो सही उत्तर है इसका जो चूरू का किला था। आ, वहाँ के जो शासक जिन्होंने अपनी दुर्ग की आज़ादी और अस्मिता की रक्षा करने के लिए ठाकुरों ने जो आ, गोला बारूद खत्म होने पर वहाँ के चांदी के गोले बना बना के अपने दुश्मनों की सेना पर दागे थे। तो जो उस समय जो चूरू का शासक था उसका नाम आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि वह कौन सा शासक था जिसने जो गोला बारूद खत्म होने पर चांदी के गोले दुश्मन की सेना पर दागे थे। अगला प्रश्न है, राजस्थान का दूसरा पुराना किला कौन सा है? तो जैसलमेर है। ऑप्शन के अनुसार इसमें से जो जैसलमेर है वो दूसरा पुराना किला है। अगर आपको पता हो तो कमेंट में लिखें कि राजस्थान का सबसे पुराना किला कौन सा है और सबसे नवीनतम किला कौन सा है, ये इसका उत्तर भी आप कमेंट बॉक्स में लिखें। नेक्स्ट है, वह किला जिसमें एक जैसे नौ महल है, तो इसका उत्तर है नाहरगढ़, जो कि जयपुर जिले में स्थित है। नाहरगढ़ के किले में एक जैसे नौ महल है और जो जयपुर के महाराजा थे सवाई माधो सिंह, और माधो सिंह ने जो अपनी नौ पासवानों नौ रानियों के लिए जो एक समान महल बनाए थे और इसी दुर्ग को सुदर्शनगढ़ दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट है, चित्तौड़ दुर्ग के निर्माता कौन थे? तो मौर्य शासक थे चित्रांग, इन्होंने जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग का निर्माण किया था। नेक्स्ट है, मेहरानगढ़ दुर्ग निर्मित करवाया गया, यानी कि किसके द्वारा निर्मित करवाया गया था? तो जो जोधपुर के संस्थापक थे राव जोधा, इन्होंने ये जो मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था। और जोधपुर की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी चौदह सौ उनसाठ ईस्वी में। चौदह सौ उनसाठ में जोधपुर की स्थापना और इसी के ठीक सौ वर्ष बाद यानी कि पंद्रह सौ उनसाठ में मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह जी के द्वारा उदयपुर की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, राजस्थान में किस दुर्ग को जीतने में अंग्रेजों को असफल होना पड़ा था? तो इस प्रश्न की हमने ऊपर चर्चा की थी कि यह एक अभेद्य दुर्ग है, इसको कोई भी जीत नहीं सका था और जाट रियासत में स्थित है ये दुर्ग। भरतपुर इसका सही उत्तर है। तो भरतपुर जिस जो कि लोहागढ़ दुर्ग के नाम से प्रसिद्ध है, और वैसे नाम ज़रूर लोहागढ़ है लेकिन ये बना हुआ है जो मिट्टी का है, लेकिन अपनी अभेद्यता के कारण इसको कोई नहीं जीत सका, इस कारण इसको लोहागढ़ दुर्ग कहा जाता है। नेक्स्ट है, कुंभलगढ़ दुर्ग के निर्माता कौन थे? तो जो मेवाड़ के जो महाराणा थे उस समय महाराणा कुंभा, इन्होंने जो कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था अपनी पत्नी कुंभल देवी की स्मृति में। नेक्स्ट है, किस दुर्ग के बारे में प्रचलित है कि वहाँ पर पहुँचने के लिए पत्थर के पैर होने चाहिए? तो इसका जो सोनारगढ़ का किला है जैसलमेर ज़िले में, और इसी दुर्ग के लिए कहा जाता है कि वहाँ पर पहुँचने के लिए, जैसलमेर पहुँचने के लिए पत्थर की टांगे होनी चाहिए। <clears throat> Next है, अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर नज़र भेंट करने वाले जो प्रथम मराठा सरदार थे वो कौन थे? तो इसका जो सही उत्तर है वो है जो राजा साहू थे, शिवाजी के जो पुत्र थे राजा साहू, इन्होंने जो सबसे पहले ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर सबसे पहले नज़र भेंट की थी। अगला प्रश्न है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ पर स्थित है? तो संस्कृत पाठशाला को तुड़वा कर अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाया गया था और ये है अजमेर जिले में स्थित है, अजमेर में। आपको बताना है कि जो अढ़ाई दिन के झोपड़े से पहले जो संस्कृत पाठशाला थी इसका निर्माण किसने करवाया था? संस्कृत पाठशाला का निर्माण किसने करवाया था, इसका नाम आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। हिंट के लिए आपको बता दें कि वह एक चौहान शासक था। अगला प्रश्न है, चौरासी खंभों की छतरी कहाँ पर स्थित है? तो चौरासी खंभों की छतरी जो बूंदी जिले में स्थित है ये, और चौरासी खंभों की छतरी के बाद में आता है अस्सी खंभों की छतरी, और वो अस्सी खंभों की छतरी कहाँ पर है ये आपको कमेंट बॉक्स में उत्तर लिखना है। नेक्स्ट है, जंतर मंतर क्या है? तो आपको बता दें कि जंतर मंतर एक ही जो वेधशाला है और राजस्थान में ये जंतर मंतर जयपुर में स्थित है।
सवाई जय सिंह जी के द्वारा ये जय निर्माण करवाई गई थी जंतर मंतर। और जयपुर सहित पूरे भारत में पाँच जंतर मंतर हैं, वेधशालाएँ हैं और सबसे जो प्राचीन है वो है जयपुर। नेक्स्ट है हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर स्थित है? हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है दिल्ली, इसका सही उत्तर हो जाएगा। जो हज़रत निज़ामुद्दीन थे इनकी जो दरगाह है वो दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख केंद्र राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो जो गड़िया गलियाकोट है और गलियाकोट डूंगरपुर जिले में स्थित है और ये दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है। और गलियाकोट जो फ़खरुद्दीन की दरगाह है यहाँ पर बोहरा संप्रदाय के जो सन हुए इनकी दरगाह पर है यहाँ पर गलियाकोट में और ये माही नदी के किनारे पर स्थित है। इनकी दरगाह माही नदी के किनारे पर स्थित है। अगला प्रश्न है मूसी महारानी की छतरी कहाँ पर स्थित है? तो ये अलवर जिले में स्थित है। अलवर जिले जो अलवर के जो महाराजा थे विनय सिंह जी, इन्होंने अपनी रानी शीला की याद में ये छतरी बनवाई थी, मूसी महारानी की छतरी। नेक्स्ट है मांडलगढ़ में किसकी समाधि है? तो मांडलगढ़ में जो मेवाड़ के महाराणा थे सांगा, इनकी समाधि बनी हुई है। और खानवा के युद्ध के बाद में उपचार के दौरान सांगा का जो निधन हो जाता है और उनको मांडलगढ़ लाया जाता है और यहाँ पर इनकी समाधि बनी हुई है। अगला प्रश्न है प्रसिद्ध चौरासी खंभों की छतरी कहाँ पर है? तो प्रश्न रिपीट है, इसके प्रश्न ने ऊपर चर्चा कर ली है, तो ये बूंदी जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है राजस्थान सॉरी जोधपुर के प्राचीन राजाओं की छतरियों एवं उद्यानों के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? तो जो प्रसिद्ध स्थान है जोधपुर का छतरियों और उद्यान के लिए, इनमें से जो मंडोर इसका सही उत्तर है। मंडोर छतरियों और उद्यान के लिए जोधपुर का प्रसिद्ध स्थान है। नेक्स्ट है सुनियोजित एवं सुंदर जयपुर शहर को बसाने वाला वास्तुकार कौन था? आपको इसमें जयपुर शहर का वास्तुकार बताना है, तो सही उत्तर है इसका विद्याधर भट्टाचार्य। एक बंगाली वास्तुकार था ये पंडित विद्याधर भट्टाचार्य। नेक्स्ट है शीश महल कहाँ पर स्थित है? शीश महल कहाँ पर स्थित है? तो शीश महल ये आमेर में स्थित है। कांच का बना हुआ ये महल जिसमें चारों तरफ जो व्यक्ति इसमें आता है उसी के फोटो दिखाई देते हैं। इस तरह ये शीश महल स्थित है। अगला प्रश्न है विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? तो मालवा विजय के उपलक्ष्य में मेवाड़ के महाराणा कुंभा द्वारा विजय स्तंभ का निर्माण करवाया गया था और ये राजस्थान के गौरव जिसको हम चित्तौड़ कहते हैं और उसी दुर्ग में विजय स्तंभ स्थित है। नेक्स्ट है जयसमंद झील किसने बनवाई थी? तो जो मेवाड़ के राजा थे महाराणा जय सिंह जी, इन्होंने जो जयसमंद झील का निर्माण करवाया था। आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि जयसमंद झील किस जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, गलत युग्म को पहचानिए। एक तरफ जल राशि का नाम है और दूसरी तरफ जो स्थान का नाम है। तो गेप सागर डूंगरपुर में स्थित है, कायलाना जोधपुर में स्थित है और चांद बावड़ी दौसा में स्थित है, लेकिन गढ़सीसर बीकानेर जिले में स्थित नहीं है। तो सही उत्तर होगा चार। गढ़सीसर आपको बता दें कि ये जो, तो अगला ही प्रश्न गढ़सीसर का है तो इसमें आपको बता देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गढ़सीसर सरोवर कहाँ पर स्थित है? तो ये जैसलमेर जिले में स्थित है। ऊपर के प्रश्न का उत्तर आपको इसमें मिल गया है। गढ़सीसर है जो जैसलमेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, गेप सागर झील कहाँ पर स्थित है? तो ये भी प्रश्न पूछा गया है। गेप सागर ये डूंगरपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, चांद बावड़ी आभानेरी किस जिले में स्थित है? सही उत्तर है इसका दौसा। और ये सभी प्रश्न आप देख सकते हैं Rpsc 2nd Grade 2008 में पूछे गए प्रश्न है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इसी तरह के प्रश्न आपको मिलते रहें, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास के बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चांद बावड़ी सही प्रश्न हो गया। तालाब ए शाही धौलपुर का निर्माण जहांगीर के किस मनसबदार ने करवाया था? तो जो सलेह खां था, इसने जो तालाब ए शाही का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है, चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो ये भी रिपीट प्रश्न है, ये चांद बावड़ी आभानेरी दौसा में स्थित है। अगला प्रश्न है, डूंगरपुर स्थित नौ लखा बावड़ी किसने बनवाई थी? तो जो रानी प्रिमल देवी थी, इन्होंने नौ लखा बावड़ी का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है, आभानेरी की चांद बावड़ी किस जिले में स्थित है? तो ये दौसा जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, इंग्लैंड की महारानी मैरी की दिसंबर 1911 की यात्रा भारत यात्रा की याद में क्वीन मैरी जनाना घाट का निर्माण कहाँ पर किया गया था? तो जो पुष्कर सरोवर है अजमेर में, वहाँ पर मैरी क्वीन, क्वीन मैरी जनाना घाट का निर्माण करवाया गया था। अगला प्रश्न है, राजस्थान में जहांगीर के महल कहाँ पर स्थित हैं? राजस्थान में जहांगीर के महल कहाँ पर स्थित हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पुष्कर। अगला प्रश्न है, बूंदी के रंग महल का निर्माण किसने करवाया था? तो बूंदी का जो रंग महल है इसका निर्माण है जो वहाँ की जो राजा थे छत्रसाल, इन्होंने इनका निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है, डीग के महलों का निर्माण किसने करवाया था? जो डीग जिसको हम फंवारों और जल महलों की नगरी कहा जाता है, तो इसके महलों का निर्माण किसने करवाया था? तो राजा जो सूरजमल थे महाराजा, इन्होंने जो डीग के महलों का निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है, हवा महल किसने बनवाया था? तो जो सवाई प्रताप सिंह जी थे, इन्होंने हवा महल का निर्माण करवाया था। आपको बताना है कि हवा महल में खिड़कियों की संख्या कितनी है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हवा महल में खिड़कियों की संख्या कितनी है। ऑप्शन आपको यहाँ दे देते हैं, नौ सौ इक्यावन, नौ सौ बावन, नौ सौ तिरपन और नौ सौ चौवन। इनमें से हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं, आपको इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगला प्रश्न है, जयपुर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो जय सिंह द्वितीय के द्वारा इनका निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिपीट क्वेश्चन है, जयपुर शहर की योजना किस वास्तुकार ने बनाई थी? तो विद्याधर भट्टाचार्य इसका सही उत्तर है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न अब है दोस्तों कि एक महल जिसका निर्माण किले की भांति किया गया है और मजबूत बाहरी दीवारों पर अस्त व्यस्त बुर्ज एवं गुंबद हैं, खुली छतें हैं, मौके सहित चौकियाँ हैं, परकोटे में तीरंदाजों के लिए झीरियाँ हैं जिसके लिए सैनिकों के गिर जाने का प्रतिकार किया जा सके, वह कौन सा महल है? तो आपको बता दें कि जो जूना महल है डूंगरपुर जिले में स्थित है जूना महल, इसके लिए ये पंक्तियाँ कही गई हैं। आपको बताना है कि जूनागढ़ जो दुर्ग है वो किस जिले में स्थित है। जूना महल डूंगरपुर में है और जूनागढ़ दुर्ग किस जिले में है, आपको कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर लिखना है। अगला प्रश्न है, मुगल, यूरोपीय और राजपूत स्थापत्य कला के अद्भुत समन्वय के लिए और मेहमानबाजी के लिए जो मुबारक महल है वो कहाँ पर स्थित है? तो 97 का जो सही उत्तर है वो है मुबारक महल, जयपुर जिले में स्थित है जयपुर। और एक मुबारक महल टोंक में भी है जहाँ पर सुनहरी कोठी के नाम से इसको जाना जाता है और वहाँ पर जो ईद के दिन ऊँट की बलि दी जाती थी, लेकिन वर्तमान में इसको बंद कर दिया है। अगला प्रश्न है, राजपूतों के नगरों और प्रासादों का निर्माण पहाड़ियों में हुआ क्योंकि वे शत्रुओं के विरुद्ध सुरक्षा के साधन थे। सही उत्तर है इसका, वह शत्रुओं के विरुद्ध सुरक्षा के साधन थे, इसलिए राजपूतों ने जो अपनी नगरों और जो महलों का निर्माण है जो पहाड़ियों में किया है। अगला प्रश्न है, अनेक खिड़कियों और झरोखों से सुसज्जित खेतड़ी महल के बहुमंजिले भव्य भवन में लखनऊ की भूल भुलैया और जयपुर के हवा महल की झलक देखी जा सकती है। शेखावटी के इस हवा महल का निर्माण खेतड़ी के महाराजा भोपाल सिंह ने ग्रीष्मकालीन विश्राम स्थल के रूप में करवाया था। तो यह अद्भुत महल कहाँ पर स्थित है? तो यह अद्भुत महल कहाँ पर स्थित है?
तो सही है इसका उत्तर झुंझुनू में है जो ये स्थित है। और इसी खेतड़ी महल में जो विवेकानंद जी आए थे वो यहाँ पर रुके थे। नेक्स्ट है श्री अजयपाल संस्थापक थे। तो अजयपाल किसके संस्थापक थे? अजयपाल या अजय राज है, इसका सही है। श्री अजय राज किसके संस्थापक है? तो ये अजमेर के थे। अगला प्रश्न है बुढ़ादित्य सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये दिगोद जो कि कोटा जिले में स्थित है, दिगोद सांगोद, वहाँ पर है जो बुढ़ादित्य का सूर्य मंदिर स्थित है। नेक्स्ट है महामौर मंदिर वास, निर्माण वास्तुशैली के संरक्षक कौन थे? तो जो महामौर शैली है वो प्रतिहारों की शैली है, गुर्जर प्रतिहारों की। नेक्स्ट है किस मंदिर में अर्धनारीश्वर प्रतिमा प्राप्त हुई है? किस मंदिर स्थल से अर्धनारीश्वर प्रतिमा प्राप्त हुई है? तो इसका सही उत्तर है आभानेरी दौसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवीं शताब्दी में प्रसिद्ध अंबिका माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये नागदा में स्थित है। अंबिका माता का मंदिर नागदा जिले में, सॉरी नागदा में स्थित है, जो कि उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है राजस्थान में किस स्थान पर सोमेश्वर मंदिर स्थित है? तो सोमेश्वर का जो मंदिर है वो किराड़ू बाड़मेर में स्थित है। सोमेश्वर मंदिर किराड़ू बाड़मेर में। नेक्स्ट है गुर्जर प्रतिहार काल में निर्मित मंदिरों को चुनिए। तो इनमें से कौन से जो मंदिर हैं जिनका निर्माण है जो गुर्जर प्रतिहार काल में हुआ था? तो आहाड़ का वराह मंदिर, आभानेरी का हर्षद माता मंदिर, राजौरगढ़ का नीलकंठ मंदिर और ओसियां का हरिहर मंदिर, ये चारों के चारों मंदिर है जो गुर्जर प्रतिहार काल में बने थे। नेक्स्ट है राजस्थान का सबसे प्राचीन ज्ञात मंदिर शीतलेश्वर महादेव की तिथि क्या है? यानी कि सबसे तिथि युक्त मंदिर है शीतलेश्वर महादेव मंदिर, जो कि झालरापाटन झालावाड़ जिले में स्थित है। तो तिथि क्या थी इस पर अंकित की गई तिथि? सही उत्तर इसका छह सौ नवासी ईस्वी इस पर तिथि अंकित है और प्राचीनतम मंदिर है तिथि युक्त मंदिर। कुंभलगढ़ किले का वास्तुकार कौन था? तीन बार ये रिपीट हो चुका है, मंडन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है ये मानव, ये महल मानव नहीं प्रेतों द्वारा बनाए गए लगते हैं, ये कथन रुडयार्ड किपलिंग द्वारा किस महल के बारे में कहा गया था? किस दुर्ग महल के बारे में कहा गया है? सही उत्तर है इसका जो बूंदी के महल है इसके लिए रुडयार्ड किपलिंग ने ये वाक्य कहा था। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इसी तरह के वीडियो तथा प्रश्नों की जानकारी मिलती रहे। अगला प्रश्न है देवताओं का ये साल कहाँ पर स्थित है? तो ये मंडोर में स्थित है। नेक्स्ट है घूंघट, गुदड़ी, गुगड़ी और बांद्रा और इमली, इनमें से ये क्या है?
तो दोस्तों आपको बता दें कि ये जो घूंघट, गुगड़ी, बांद्रा और इमली ये तारागढ़ अजमेर की प्राचीन विशाल बुर्जों के नाम हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, इस तरह आपने कुल 112 प्रश्नों की इसमें चर्चा कर ली है। लगभग हमने 100 प्रश्न से भी ज़्यादा प्रश्न इस वीडियो में किए हैं। एक वीडियो मैंने इसका पहले अपलोड किया है, आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देख, देखें, इसका आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ। तथा वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और एक बार जो लाइक का बटन है उसको लाइक ज़रूर कर दें। तो धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल होगा। और इसके आपको PDF चाहिए तो आप हमारे Telegram लिंक से Telegram चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि आपको इसकी PDF वहाँ मिल जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।